नमस्कार बहुत स्वागत है आपका डिबेट लाइव बड़ी बहस मध्यप्रदेश में मैं हूँ आपके साथ अमित शर्मा मध्यप्रदेश में सरकारी करमचारियों को दिपावली बोनस से लेकर लाटली बहनों के लिए 4500 रुपए में गैस लेंडर गोवर्धन पूजा पर अपकाश और चार दिन की विशेश छुट्टियां ये सभी निरणे एक साथ सामने आए हैं इसके साथ ही राज्य में एक लाख नए पदों पर भरती की स्विक्रती और करमचारियों को 2000 रुपए एडवांस के रूप में दिपावली सैलरी भी दी गई है लेकिन विपक्ष इसे जनता को असल मुद्दों से भटकाने की रणनीती बता रहा है तो क्या मुखेमंतरी डॉक्टर मोहन यादव के ये फैसले वाकई प्रदेश की जनता को सशक्त और खुशाल बनाने के लिए हैं या फिर ये सियासी चतुराई से अपनी कमजूरियों को चुपाकने की एक कोशिश है जैसे की विपक्ष कारोप है आज इसी विशेप पर हम चर्चा करेंगे मगर उसके पहले देखिए हमारी स्पेशल रिपोर्ट दीपावली से पहले मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादाव ने सरकारी करमचारियों के लिए एडवांस सेलरी की घोशना की लाडली बहनों के गय सिलेंडर पर बड़ी सबसीडी के एलान के साथ गोवर्धन पूजा का अवकाश चार दिन के छुट्टियां और एक लाख नए पदों पर भरती की स्विक्रती दी है मुक्यमंत्री डॉक्टर मोहनी आदाव ने मीडिया से चर्चा में कहा दैस सरकार ने ने किया है कि हमारे अपने सभी अधिकारी कर्मचरियों का जो महेंगाई भटता है उसको भी बढ़ाने का ने ने हमारे दवरा लिया गया है मेरी अपने और सबको बढ़ाई खासकर इसकी बढ़ाई डबलता हो जाती है जब दिपावली भी है और इसा उसरवर मर्देश की स्ठापना दिवसका कारी करन दिए एक नमबर मर्देश के कठन की पहली तारिख जो 1956 में एक नए प्रदेश का आकार सा करली कर गाई जिसके मद्ध हम सब अपने अपनी दिन चरिया चलाते वे देश की सेवा मर्देश की सेवा समान रूप से आगे बढ़ती जाए जिस भाव के धर पर काम करते रहते हैं साथ लाख करमचारियों और अधिकारियों को महंगाई भक्ती की एराहत निश्चित रूप से दिपावली से पहरे एक बड़ा तूपा का दावा है लेकिन प्रदेश के लगभग साड़े चार लाख पेंशनर्स को अब भी इंतिजार है करमचारी संग ने भी मांग रही है कि जुलाई दोहाजर चोबिस से तीन प्रतिशत का अत्रिक महंगाई भक्ता भी लाख किया जाए प्रदेश की सरकार द्वारा समय समय पर उसको उचित लाब दिये जाएंगे उसका हम स्वागत करेंगे विपक्ष का कहना है कि मुख्यमंत्री मोहन्यादा द्वारा दिपावली से पहले किये गए बड़े ऐलानों का असली उद्देशी प्रदेश के असल मुद्दों से जनुता का ध्यान भटकाना है दिपावली पर कर्मचारियों के टिये बढ़ोतरी की खोशना पर कॉंग्रेस ने सवाल उठाए ऑपनेता प्रतिपक्श हेमत् कटारे ने कहा कि उन्होंने मुख्यमंत्री से केंद्र के समान साग प्रतिशद दिये लागू करने की मांग की लेकिन राज में चार प्रतिशद ही दिया गया है कटारे ने तिरपन पीसिटी डिये देने और एरियर के एकमुष कराशी जारी करने की मांग भी की उन्होंने दिपावली से पहले बहनों के खातों में तीन हजार रुपए डालने की मांग की जिसे सीम ने विजयपूर उपचुनाव और 2023 की चुनाव में वादा किया था उन्होंने आगे कहा कि अगर ऐसा हुआ तो मैं सीम का जीवन भर रिनी रहूंगा मंदिरी इसकी भी तत्काल भोशना करके मंद्य प्रदेश की सभी राटने वैड़ों को तीन अजार रुपए एक मुछ जारी करें कुल मिलागर मुख्यमंत्री के फैसले जरता के लिए राहत का संदेश लेकर आएगे लेकिन विपक्ष इसे असल मतों से भटकाने का प्रयास मान रहा है सवाल ये है कि क्या ये तोहफे सचमुछ प्रदेश को प्रगती की और ले जाएंगे या केवल राजनितिक लाप के लिए उठाएगा एक रदम है तो तोहफों की सरकार आज इसी विशे पर हम चर्चा करेंगे और इसके लिए हमारे साथ खास महमाल भी पानल में जोड़ चुके हैं बीजेपी प्रवक्ता डॉक्टर बानी आहलुबाले जी इस चर्चा का हिस्सा है वानी जी बहुत स्वागत है आपका कॉंग्रेस प्रवक्ता जितेंद्र मिश्रा जी प्रतिपक्ष का पक्ष रखेंगे जितेंद्र जी आपका भी बहुत-बहुत स्वागत है राजनितिक विश्लेशक डॉक्टर भुपेंदर सुलेरे जी भी इस चरचा का एहम हिस्सा है डॉक्टर भुपेंदर सुलेरे जी आपको भी बहुत स्वागत है वानी जी जिस तरह से लगातार हमने देखा है कि कई घोशनाएं एक जड़ी में की गई है लेकिन विपक्ष का कहना यह है कि पहले से जो घोशनाएं की गई थी उन्हें आप पूरा नहीं करते और इन घोशनाओं के माध्यम से आप जन्रता का ध्यान भटकाने की कोशिश में है सबसे पहले तो आपके दस्तुमों को मैं नमशकार करूँगी और जो आगामी हमारा पर्व है दिपावली का धी पुतसव है उसके लिए अनंत शुक कामनाएं देती हूं और देश और इस प्रदेश की प्रगती के लिए कामना करती है और साथ ही तेरे साथ जो आप लोग सब जुड़े हूए इस वातालाप में आप सबको भी मैं प्रणाम करती हूं निश्चत रूप से कॉंग्रिस को तो लगेगा ही कि मैं एक वक्ता के नाते सरकार भाजपा की होने के नाते ध्यान दूसरी तरफ लेके जाना चाहरे हूं तो ध्यान कहां से मैं हटाना चाहरे हूं मुझे लगता है कॉंग्रिस की नाकामी उनके शब्दों में जलक रही है क्योंकि अभी जो विरोध हम देख रहे हैं कॉंग्रिस के अंदुरूनी खेमे में हो रहा है इनकी कारकाड़नी जो गोशित हुई है उसी को लेकर इनको डर है कि कहीं न कहीं उस कारकाड़नी पर चर्चाएं और प्रभल रूप से नाम होनी शुरू हो जाएं नाकामी और असफलता के जो इनकी बुलंद तस्वीर है उसके उपर ना चर्चाओनी शुरू हो जाएं इसलिए ऐसे वक्त अभी ये देते हैं और इसलिए ऐसे चर्चाएं करने की चेश्टा करते हैं परंतु ये डबल इंजिन की सरकार है ये नरेंद्र मोदी जी के मार्क दर्शन में यश्यस्वी मुख्यमंत्री मोहन यादव जी की सरकार है और निरंतर जन कल्यान, जन सेवा, प्रदेश के हित और प्रदेश के एक अच्छे भविश्य के लिए जो नीती रीती तकनी चाहिए और जो उनको समन्वे बिठाना चाहिए एक ऐसी सरकार है जो निरंतर नवाचार करते हुए आगे बढ़ती जा रही है और मिश्चित रूप से मर्द्र प्रदेश का भविश्य, एक ओद्यों के राज, एक विकास शील राज के रूप में देखने को हमें मिलेगा आने वाले दिनों में हम भूल जाते हैं कॉंग्रिस ही होते हुए कि कहां एक बंटाधार राज्य का रूप था कॉंग्रिस के शासन में जो दिगवे जै सिंग और कमलना जैसे नेताओं के नेत्रित्व में हुआ करता था वहां से हम बहुत लंबा सफर तै करके यहां तक पहुंचे हैं और अभी भी जो विकास और राष्ट्रवाद की नीतियों के अंतरगर्थ हमने आगे बढ़ना है सफर अभी बाकी है सफर अभी बाकी है जितेंद्र जी लेकिन यह जो पूरी घोष्णाएं हुई हैं क्या इनका स्फागत नहीं करता विपक्ष क्या मांगे हैं और क्या इसमें जोड़ा जाना चाहिए था जी जितेंद्र जी सुन पारें आप मुझे जी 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 जुड़ते हैं से बहुत लंविद गोष्णाएं भी थी इन्हें अब पूरा कर लिया गया लेकिन कॉंग्रेस अपनी नाकामी को छुपाने की कोशिश कर रही है और इसी वज़़ा से इस तरह के वक्ता वेदेरी लेकिन बड़ा इंद्र जी की जो घोष्णाएं की गई है धरातल पर कितना सगरात्मक प्रभाव इसका आप देख पाते हैं और क्या सब कुछ आज सरकार ने दे दिया है या पिर पाले में अभी और भी गेंद वाकी है इस तरकार के लिए कर्वचारी बहुत महत्पोन और उसके बाद प्रजाएं तब गुद्ड़ाव इस सरकार को बनाने में काल में और उस समय के काल-काल को हमेशा याद कराती है क्योंकि निश्चत उसे बहुत ही दुर्भाग कौन था कर्मचानियों के बढ़ती नहीं हो देटी, कर्मचानियों के पिजली, सड़क, पानी की समस्कान थी, निश्चत के तर्मान नहीं मिल लेते, शिच्छा बिवाग और अन बिवागों भरतियां के लिया और उन्हों ने उसी स्टैंग को संवेदा निश्टी की दौर भी चला था, और वो निश्टी से इस सरकार ने काफी कुछ किरियान में किया है, इसमें तो कोई दोमत नहीं है, दूसी बात, मद्धिपिदेस का पिसासन कासावर्ण भी देखी जा रहे हैं, यह राज़िती मोटब फ्रूइट तो होती है, लेकिं असफेसने के लिए प्रियान में करता है, विदे कि यह आवकास का, यह 4 बड़िये का, लेकिए के हमान अभी तो नहीं हुआ है, लेकिं उसके पिकरिया में लगातार बग और जो महलाओं की बोट का हमेशा परवपय ध्यान रखता जाता है उनको सेलेंडर की रूप में उनको अगरमरास्थी की रूप में देने के लिए ये बहुत बड़ा मोटे तैयार कर दिया है ये अन राज्यम में प्योग हो रहे हैं और विदान सबाओं में प्योग हो रहे ह हैं अगले चनाओं भी देखेंगे थो उनमें भी महराष्टी के चनाओं में भी हो रहा है तूसरी रात उन्होंने पेशा के जो ट्राइवलवेस राज्य है मतविदेश और उनमें जो पेशा के कानून के उसमें कर रहे हैं उनका मान देए लेकिन साथ-साथ भी बहुत की समझ से आए है मतवदेश के, देखे, विश्व जयाले नरंदर अभी स्पीन विश्व जयाले की कुलपती भी गोश्णा की है, लेकिन विश्व जयाले में निस्तिया नहीं हो पा रही है, अतिती विद्वानों की रूप में चल रही है, उनके क्र साथ भी गन्यची है कि बहुत बर बाइसरी साल में हो गया साथ इस फ़ार कोुझे है, जो समने दमधा करणी हैं, जो आउटसूर्ट ही करनीचारी वो भी बहुत ठैन्शा में वर घुगता है वो भी एक फाइटर की रूप में आने वाले समय में आईगे क्योंकि उनका जो मांदे बढ़ाया गया था और वो अधीना भी नहीं हो पाया है लागो उने, वो आज की महगाई के साथ को भी बहुत ही पटनी की समस्था है लेकिन सरकार ने अपने सापना दिवत पर एक अच् अगर वो तत्थों के साथ घेरेंगे तो वो जहता उर्पे संदेश जाएगा लेकिन एक धरातली लूप में एक मुखमंती के लिए चैलेंज है और सनातन की पद्धती को बढ़ाना ये जिए अच्छा है क्योंकि सरकार सनातन की सीच को बढ़ाए और विपक्ष लगातार स चली एंसे हम लगातार संपर करने की कोशिश कर रहे हैं वाणी जी जैसे की डॉक्टर भुपेंद्र सुलेरे जी में कहा कि कहीं न कहीं बहुत सारी चीजें तो की गई है लेकिन विपक्ष लगातार जैसे की सवाल उठा रहा है तत्यों के साथ अगर वो उठाय सवाल तो हाद चारो करोड़ रुपे का हर पंदरा दिन में सरकारत कर दे ले रही है आली शांच बगलों का निर्माण हो रहा है बड़े बड़े हबाई जा खरीजने के लिए टेंडर बुलाय जा रहे है लेकिन कर्मचारी को पूरा नहीं दिया गया दिया गया तो उसमें भी दिया कि कि बी तरीके से यह चुनाओ को लेकर के खुलना है जब-चब चुनाओ को लेकर के खुछलना करते है जब-जब चूनाओ यह तरह के जूले मukh मंदिरी परूस देतें मध्व पुन्देश में देखिए सिलेंडर की बात, फ़स्ती गैस की बात, तो सिवरासी सौध के जमानी से हो रही है, आप तेह रही है, तो मेहगा ही कभ करने का बात आधिया है, आज 2500 रुपे कुंटल गें हो और 1300 रुपे कुंटल गें हुआ हूं थे बश्ते मुटों की बात रही है, तांकी बेप यह एंने पारा सब लिए और सब्हकर करेंगे मेनि संवानों के साथ कर्मचारियों को मिले पेंचनर को भी महेंगाई बच्छी किस ने मिले उसको वो भी तो इस मंदर प्रदेश का निवासी है पेंचनर के अब प्रदेश का नागरे के लाडली बहना है तो है लेकिन वानी जी विपक्ष ने एक पर फिर से कहा है कि आपने तो चुनाव के समय कहा था कि एक मुष्ट तीन हजार रुपए हर महा लाडली बहना कोई खातों में देंगे और जो घोशना अपने की है केवल कर्ज लेकर घी पीने का काम सरकार कर रही विपक्ष ने ये भी कहा है कि सिर्फ चुनावी घोशना है मैं पूछना चाहती हूँ कॉंग्रेस प्रभक्ता से के इनके कॉंग्रेस शासित प्रदेशों में इन्होंने क्या घोशना ही की है दो दिन पहले कि जो नौकरियों पर जिन पदों पर जो रिक्त हैं जिन पर कोई स्तापित नहीं है वो उनको कैंसल कर दिया जाए उनके पास पैसे नी देने के लिए उचित राशी बची है तो मैं यह सवाल कॉंग्रेस प्रबक्ता से करना चाहती हूँ क्या देश के हर कोने में इनकी रिति नीति बदल जाती है या इनके बक्तरबें बदल जाते है ये मेरे को यह जवाते इस मन्च पर कि कॉंग्रेस प्रदेशों में वो क्या रीती नीती अपना रहे वहां पर तो कर्ज में भीवी सरकार के बधाल है उनका तो GDP रेशियो बहुत बुरी स्थिती में है और मुझे लगता है वहां प्रदेशों में अलोचना भी हो रही है कि इनकी अर्थ व्यवस्ता कितनी असंदुलित है ये नजपार्थ के शा भाव्ती देने के लिए नाकाम है जी वारी जी वो तो ये कह रहे हैं कि आप केवल बड़ी खोशनाएं कर रहे हैं इसके इतर की आप कर्ज लेंगे प्रदेश को और बोज में ला देंगे और फिर इन खोशनाओं को पूरा करेंगे प्लीज दोबारा बोले वारी जी जी ज हम फुट जानते हैं सडक, बिजली, पानी जो एक मूल सुधा मिलनी चाहिए नागरे को हम कितने वर्षों तक और शासत जब समय था उस शासंकाल में हम कितने वंचित परन्तु अब हम आगे बढ़ते हुए जिस रफ्तार और जिस गती और जिस दिशा में जा रहे हैं जिस इस स्तिती से भी निकलेंगे और सरकार निरंतर अपनी नीतियों के दुवारा ऐसे ही वातावरण का निर्मान करना चाहरी है जिस पर ये आत्मनिर्भर प्रदेश हो साथ में मुझे ये बताएं ये कॉंग्रेस प्रवक्ता कि क्या अभी कोई चुनाव है हाली में अभी क्य प्रश्टी है ये आपकी सोच है और इसी लिए इसी ओची मानसिप्ता के कारण आपको दरकिनार कर दिया है जन्ताने और अभी आप साड़े चार साल तो अपने आपको सम्हाल लीजिए जवाब ले लेते जितेंद्र जी ये चुनावी घोश्टना जो आप कह रहे है क्या उप्चुनाव के मद्दे नजर आपने अपनी ये बात रखी है इसी तौर पर जब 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 चुनाव आता है जब जब एक जर्श्टी को मंत्री बना दिया जाता है इस चुनाव के दर्श्टी से नहीं तो क्या है आज भी दो चुनाव जीतना इस सरकार के लिए एहम हो गया है इस सरकार को मद्दो चुनाव के लिए पुरे प्रदेश में इतनी बड़ी खोशना हो गई आप ये कह रहे हैं इस तरीके से कॉंग्रेस ने सरकार भारती ज़स्टा पार्टी होते हुए कोलारस पे विजय आसिल की मुंगावली में की अटेर में की दमों में की इनक हाथ ते चुनाव निकलते गाए इन्हें ये डर है कि कॉंग्रेस मश्कूत इसकिती में है तल बदल का टैपा लगा है हमने मंत्री बनाया वोटों के लिए ये इनको मालूम है कि जाधार पे वोट नहीं मिलेंगे इसलिए ये सब शिकू पे छोड़े जा रहे हैं कभी तक ह हम के रहे हैं जब गोश्रा करनी है सीथी साथ कृष्टत की कीजिए केंडर के बराबर का डिये लाकर करके रख दीजिए पेंशनर को शामिल कर दीजिए तीन हजार रुपर मैला खाते मिदान दीजिए हम इस सरकार की भाइबाई करने लगेंगे एक चीज़ अमिक जी करोना रुपे आरी चंद बगलों को खच हो रहे हैं इसका सवाल उठाएंगे तो दूसरे प्रदेश की बात करें सवाल का जवां से चलिए तो सवाल की जवा में सवाल लगबग हर डिबेट में होता है और दोनों ही दल के प्रवक्ता ऐसा करने से गुरेज नहीं करते लेकिन भुपेंद्र जी बड़ा सवाल ये है कि क्या ये जो खोशना है सीधे तोर पर क्या उप्चनाव पर भी असर डाल सकती है और इस करूंगा जी भुपेंद्र जी बुपेंद्र जी आपकी बात जारी रखें जी अब मोच उसन पारें और जी जी अब आपकी आवाज मेल रही है जी तो इसके करयर एक मेंसज जाता है और ये इस स्थापना दिवस्त को उन्हों ने साथ और ते तीपावली वा मन भी आ गई और कर्मेचारियों की सेवाक्ता भी आगी आवकास भी आगया और उनको टीय भी मिल गया डीय भी समानता अभी 3% का गया लेकिन एक खुरिया तो ही और साथ में अभी इस ने बहुती चुनौतियां भी हैं निश्यत उपते चुनौतियां है कि कई जलों में अभी जो प्रसास सब्सक्राइब करें तो उसमें विकास की दर नहीं हो पाती अभी सरकार क्या है महांजी को अभी लगवग एक साल होने वाला है और वो अपनी दक्ष्य तक काविद करेंगे वो संगटर नहीं के साथ है तो उनकी पात एक मैजोटी है और दूसी बात कैन दिखी घबल इंजन संकार के उनके प्यवक्ता कहते हैं तो वो एक बड़ा ही सरुवान नेता है देश के इप्दान बंतिरिया हमारे और जो की एक बहुत बड़े गोल को चेज करते हैं और उनका हर संदे से एक जनता के नुकियों के बारे में बिचार करना रेवियर नुकियों के कारना यह पेहर की अश्कुवान देश है इस union में पड़ाज उसके लिए उनको लगातार तीन चाह महीना में परज लेना पड़ता है, तो वह भी एक समस्या है, देश को राजी कूपर एक आतरिक बहुत एक करजा बढ़ रहा है, लेकिन अभी आगर देखें तो लगातार मुक्मन्ती हर समुदाय के लिए कर रहा है, अभी उन्होंने हर चेता में इवेंट्स वगरा किया है, और जितने निवेश को भी बढ़ाया है, और उन्होंने चेता को भी चेता के साथ सरकार आपके दौर एक संदेश दिया है, और उसमें संगठन भी जोड़ा है, तो इस सारी चीजों से फाइदे मिलते हैं, लेकिन जब तक अभी जैसे बीजेवी प्रवक्ता ने कहा कि कॉंग्रेस अपनी 10 महीने कारगार्णी निगर्टिट कर भाई सीम, तो ये बहुत से बड़े संदेश है, जो कि कॉंग्रेस जिस निमारी से गिसत रही उससे निकलना होगा, और लोक्तंति के लिए एक ससकत बेवक्ची की भूंका और गेर प्रवानी चाहिए को कि संगठन को निश्य दूर्स से काम नहीं मिलेगा, लेकिन गुपेंद्र जी यहां पर एक बैलस की बात लगातार हो रही है कि घुशना है, तो कई हुई है, लेकिन क्या किसी तरह से इसका आर्थिक बोज भी सरकार पर पड़ेगा या प्रदेश वा लेते हैं, तो वो उससे समांस्ता हो जाता है, और रेवन्यू जनरेट करते हैं, क्योंकि अभी उन्होंने बहुत समेट की हैं, और उसमें अगर निश्य दूर्स से आएगा तो रेवन्यू भी सरकार का बढ़ेगा, अब वो तो क्या है पढ़नाम थोड़ा देर में आते है कॉंग्रिस के वो कारकाल को नहीं, वो जन्ता की रूप में मिटाना चाहते हैं, कि वो कॉंग्रिस का कारकाल उसमें का था, तो वो हमीशा याद कराते हैं, और कहीं न कहीं सरकार अपनी उपलब्धी भी लगातार बखान करती है, लेकिन डॉक्टर वानी अलिवाली जी, क् करती है कि चुनौतिया भी कई होंगी इन खोशनाओं को पूरा करने में, और कुछ और वर्ग हैं, जो कि वंचित है, लगातार मांग भी कर रहे हैं, उन पर कब तक ऐलान संभाव हो सकता है? जिक्षे के आपने जितने भी त्रैसी की किए उशका एक उत्तर है, कि जो भी भारते जनता पाटी के अंदरघच सरकार है, समा वेशी सरकार है और जनता के हर भाग, हर अंग को अपने अंधर समाने वाली मतलब एक इनक्लूजव सरकार है, तो निश्चित उसे इनक्लूजव की प्रक्रिया होती है, उसमें काम करने में वो दो मिनिट के इंस्टिट नूडल्स जैसा काम नहीं होता है, इसमें समेह लगता है और थोस काम करना जिसका परिडाम अच्छा होगा, जिसकी नीव बहुत अच्छी रखी होगी, उसमें समय भी लगता है और योजनाबत तरीके से भी होता है, परन्तु कॉंग्रेस की जो प्रवक्ता है, उनके वक्तवियों से मुझे यही समझ में आया, कि मेरे प्रश्णों का उत्तर वो इसलिए नहीं दे पाए, क्योंकि उर्दर कही ना कही भय के बादल है वो मैंने प्रश्ण पूछे के आपके बाकी के प्रदेशों में जहां कॉंग्रेस की सरकार है, वो बदहाल क्यों है, जवाब नहीं है, सन्नाटा सा गया, और फिर भय वाला, उनका जवाद, वो यह कहेंगे कि केंद हमको पैसा नहीं दे रहा है, उनके रोना वही होता है, परंतु जहां वो जाते हैं, वहाँ जमीन का घपला, वहाँ पिंशनर्स को ठगा जाता है, वहाँ नौकरिया बंद कर दी जाती है, आप मेंसे गिनवाये मत, मैं चार-पांच मुद्दे और गिनवा सकती हूँ, पर यह सब ज्वलंत मुद्दे हैं, जो कॉंग्रेस शासित प्रदेशों में हमने अभी कुछी दिन पहले सुने हैं और अभी भी चालू है, रोज एक नया मुद्दा आ जाता है कॉंग्रेस शासित प्रदेशों से. मुझोर मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त, नमस्कार.